अस्ट्रेलिया दौरे पर वंडे सीरीज में करारी हार के बाद कल यानी 4 दिसंबर से शुरू हो रहे टी 20 सीरीज में टीम इंडिया को ही जीत का दावेदार माना जा रहा है जी हाँ बेशक भारत की तरफ से इस्टार बल्लेबाज रोहित सर्मा, रिसप पंथ और महंदर सिंग्धोनी नहीं खेलेंगे इसके बावजूद भारत के पास एक ऐसा तुफानी बल्लेबाज है जिसके नाम से ही औस्ट्रेलियाई टीम के गेदबाज थर थर कांप रहे हैं दोस्तों अब राप आस्ट्रेलिया दोरे पर टीम इडिया में हिटमैन रोहित सर्मा और रिसप पंथ को मिस कर रहे हैं तो इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें हालकि वंडे सीरीज के सुरुआती दो मैचों में आस्ट्रेलियाई टीम के बल्लेबाजों ने जबरदस्त बल्लेबाजी की आरोन फिंच और इस्टीवन इसमीत जैसे आस्ट्रेलियाई बल्लेबाजों ने जम कर टीम इडिया के गेदबाजों की खबर ली इसके अलावा ग्लेन मैक्सवेल की तुफानी बल्लेबाजी देखकर दुनिया भर के क्रिकेट फैन सहरान है हाल ही में IPL 2020 के दौरान ग्लेन मैक्सवेल एक एक रन के लिए जूचते रहे लेकिन जैसे ही टीम इंडिया आस्ट्रेलिया दौरे पर गई ग्लेन मैक्सवेल एक अलाग ही अंदाज में जराए अभी तक खेले तीनों वंडे मैचों में ग्लेन मैक्सवेल ने सांदार बल्लेबाजी की क्रिकेट विशेशग्यों की माने तो टीट्वेंटी सीरीज में टीम इंडिया के बल्लेबाजों का दब दबा रहेगा भारत के पास संजु सैंसन, लोकेश राहूल और हारदिक पांडिया जैसे विश्व चेंपियन बल्लेबाज हैं जो उस्ट्रेलिया के खिलाब टीट्वेंटी सीरीज में बेहद ही घातक बल्लेबाज साबित हो सकते हैं इसके अलावा सीखरधवन और मनीस पांडे जैसे अनुभवी बल्लेबाज हैं जो मैदान पर ठिक गए तो अकेले दम पर टीम इंडिया को जीत दिलाने की छमता रखते हैं क्रिकेट विशेशग्यों की माने तो टीम इंडिया टीट्वेंटी सीरीज में तीन सुन्य से उस्ट्रेलियाई टीम का सुपड़ा साब कर सकती है हलकी जानकारों की माने तो बेशक टीम इंडिया की बल्लेबाजी काफी मजबूत नजर आ रही है लेकिन इसके बावजूद भारत को तुपानी बल्लेबाज रोहित सर्मा और रिसाप पंत की कमी बहुत खलेगी जी हाँ आपको बता दें रिसाप पंत और रोहित सर्मा बेहद ही आकरामक बल्लेबाज हैं जो मात्र 40 से 50 गेंट की पारी में दोहरा सतक भी बना दे तो इसमें हैरानी बाद नहीं होगी